हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे किचन में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं फेस्टिवल और नवरात्रि स्पेशल makhane ki kheer. Video पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
Makhane ki kheer बनाने के लिए यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है। गैस पे हमने रख लिया एक बर्तन और इस बर्तन में मैंने ऐड करा है एक लीटर फुल क्रीम दूध। तो गैस का फ्लेम हम रखेंगे मीडियम और दूध में एक बॉयल आने देते हैं। दूध को बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे ताकि दूध नीचे से चिपके ना। जब तक दूध बॉयल हो रहा है तब तक हम मखानों को रोस्ट करके रेडी कर लेते हैं। मखानों को रोस्ट करने के लिए हमने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है। गैस पर रख लिया एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है लगभग आधा छोटा चम्मच देसी घी और कढ़ाई को अच्छी तरीके से ग्रीस कर लिया है। तो अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ दो कप मखाने। यहाँ पर मैंने मखानों को 250 ml कप के थ्रू मेजर करा है। तो आप कोई भी एक कप सेट कर लें और उसी के अकॉर्डिंग आप अपने सारे मेजरमेंट्स कर सकते हैं। तो मखानों को हम लो टू मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करेंगे जब तक कि इनका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता और इनमें से अच्छी खुशबू नहीं आने लग जाती। तो ये देखिए हमारे मखाने कितनी अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुके हैं। तो गैस का फ्लेम हम कर देते हैं ऑफ और अभी दो तीन मिनट के लिए हम इसी तरीके से इनको गर्म कढ़ाई में चलाते रहेंगे ताकि कढ़ाई की गर्माई से ये जल ना जाए। मखानों को हमने थोड़ा सा ठंडा कर लिया, ये बिल्कुल क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कपड़ा और मखानों को मैं इस कपड़े पे ट्रांसफ़र कर रही हूँ और अब चारों कोनों से पकड़ के हम कपड़े की एक पोटली जैसी तैयार कर लेंगे। ध्यान रहे ये स्टेप आपको मखानों के थोड़ा ठंडा होने के बाद ही करना है, क्योंकि अगर आप गर्म मखानों में ये स्टेप करेंगे तो मखाने क्रश नहीं हो पाएंगे और उसके बाद वो kheer में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। तो ये हमने कपड़े की पोटली बना के तैयार कर ली और अब हमें इनको थोड़ा-थोड़ा सा क्रश करना है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बेलन और बेलन की हेल्प से मैं इनको क्रश कर रही हूँ। ध्यान रहे ज़्यादा बिल्कुल भी क्रश नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा हमें मखानों को क्रश करना है। हमने मखानों को क्रश करके रेडी कर लिया। ऐसा करने से makhane ki kheer में जो मखानों को काटने की मेहनत है वो पूरी की पूरी हमारी बच गई, हमारा समय भी बचेगा और हमारी उतनी ही टेस्टी kheer बनके तैयार होगी। तो हमारा दूध बॉईल हो चुका है, तो चलिए kheer बनाना स्टार्ट करते हैं। क्योंकि हमारे दूध में बॉयल आ चुका है तो गैस का फ्लेम मैंने कर दिया है लो और अब ये जो मखाने हमने क्रश करके रखे थे इनको हम दूध में ऐड कर देते हैं। जिस तरीके से मैंने मखाने क्रश करे हैं बिल्कुल इसी तरीके से आपको क्रश करने हैं। अगर ये ज़्यादा क्रश हो गए तो ज़्यादा चूरा मखानों का kheer में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो एक बार मखानों को दूध के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं। अभी हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। तो गैस का फ्लेम हम कर लेते हैं लो टू मीडियम और kheer को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा दूध थोड़ा गाढ़ा नहीं हो जाता और मखाने फूल के अच्छी तरीके से पक नहीं जाते। ध्यान रहे kheer को चलाते हुए ही पकाएं, क्योंकि जैसे जैसे kheer गाढ़ी होती जाएगी ये बर्तन में चिपकने लगेगी और कलछी को तले के नीचे तक ले जाके ही चलाएं, नहीं तो kheer बर्तन में चिपक जाएगी। तो इसको इसी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पे हम गाढ़े होने तक पका लेते हैं।
kheer को पकते हुए लगभग 15 मिनट हो चुके हैं। आप देख ही सकते हैं कि kheer काफ़ी गाढ़ी हो गई है, दूध का वॉल्यूम भी काफ़ी कम हो गया है। तो इस स्टेज पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1/3 कप Sugar. यहाँ पर मैंने Sugar को 85 एम एल कप के थ्रू मेजर करा है। Sugar आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो Sugar को भी हम kheer में मिक्स कर देते हैं। Sugar मिक्स करने के बाद हमारी kheer थोड़ी पतली होगी, तो लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हम अपनी kheer को तकरीबन 8 से 10 मिनट के लिए अभी और पकाएंगे। Sugar ऐड करने के बाद हमने अपनी kheer को तकरीबन 8 मिनट के लिए और पका लिया है। तो ये हमारी kheer की बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, क्योंकि ठंडे होने के बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो इस स्टेज पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से क्रश करे हुए बादाम और पिस्ता। आपको जो भी ड्राई फ्रूट kheer में पसंद हो आप वही ड्राई फ्रूट यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगर आपको makhane ki kheer में इलायची का फ्लेवर पसंद है तो आप यहाँ पर इलायची भी ऐड कर सकते हैं। मुझे makhane ki kheer में इलायची का फ्लेवर पसंद नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पर ऐड नहीं करा है। तो इस स्टेज पे गैस का फ्लेम हम कर देते हैं ऑफ और kheer को थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, उसके बाद ही हम इसको सर्व करेंगे। तो ये लीजिए, हमारी सुपर टेस्टी makhane ki kheer बनके बिल्कुल तैयार है। अब आप चाहें तो इसको गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए, चाहे तो थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख के ठंडा करके खाइए। दोनों ही तरीके से बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चाहें तो ये रेसिपी किसी व्रत में भी ट्राई कर सकते हैं। और जितनी kheer हमने यहाँ पर बना के तैयार करी है, इसमें आप परिवार के 4 लोगों को आसानी से सर्व कर सकते हैं। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।